सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो कल मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने 110 लोगों की जो वेटिंग लिस्ट जारी करी है उसके बारे में बात करने वाले हैं। और जो अभी नए बच्चे तैयारी कर रहे हैं और जिनकी आस और उम्मीद लेके बैठे हैं कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की वैकेंसी जल्दी आए तो हम वैकेंसी में अपेयर होकर अपनी एग्जाम क्लियर करें। तो ये मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने क्या करा जो 110 वेटिंग लिस्ट वालों को जो क्लियर करके, तो आज मैं इस, इस वीडियो में आपको सब कुछ बात करने वाले हैं। उससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी। तो चलिए आज का वीडियो यहीं शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने कल कल के दिन 110 जो 2017 में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जो भर्ती हुई थी सहायक ग्रेड तीन पोस्ट के लिए 110 जो आपकी वेटिंग लिस्ट जो है वो क्लियर करी है। उसकी यदि आपको लिस्ट चाहिए तो लिस्ट मैंने Telegram Channel पर डाल दी है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अपने दोस्त दोस्त रिश्तेदार या किसी का भी सिलेक्शन उस टाइम हुआ हो या वेटिंग लिस्ट में हुआ तो अभी क्लियर हो गई हो, आप देख सकते हो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में। तो ऐसी तमाम डिस्ट्रिक्ट्स है अपने मध्य प्रदेश की, उसमें किसी में दस पोस्ट, किसी में सात पोस्ट, किसी में दो, किसी में एक, ऐसे करके क्लियर करिए सहायक ग्रेड तीन की पोस्ट एक सौ दस। तो सबसे पहले तो उन सभी एक सौ दस लोगों को बधाई। यदि उनमें से कोई मेरा एक चैनल, कोई भी मेरा चैनल देखता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है। सबसे पहले उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है। बात करते हैं जो भी जिनको भी मिली है उनको कॉल लेटर घर पे आ जाएगा एक सौ दस लोगों को जिनकी वेटिंग क्लियर हुई है दो हज़ार सत्रह की, ठीक है। बात करते हैं आगे, जो बच्चे बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि अब नई वैकेंसी का क्या होगा, बात करते हैं उसकी। ये बहुत ही बड़ा अहम मुद्दा है क्योंकि पाँच, चार से पाँच साल होने वाले हैं भर्ती आए हुए, और अभी भी इन लोगों ने ऐसा करा जो एक सौ दस लोगों की वेटिंग लिस्ट क्लियर करके ये क्लियर करा है कि इनके पास अभी बजट नहीं है, सरकार के पास पैसे देने के लिए कोई बजट नहीं है, इसलिए इन, इन लोगों ने एक सौ दस लोगों की वेटिंग लिस्ट क्लियर करी है। मेनली मैं बता दूं आपको कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट मान लो एक डिपार्टमेंट तो अलग है, बट जो सैलरी होती है वो अपनी मध्य प्रदेश सरकार ही पास करती है। तो सरकार के पास बजट ना होने के कारण इन लोगों ने एक सौ दस लोगों की, और भर्ती प्रक्रिया भी इतनी बड़ी होती है, इसलिए उसमें पैसा लगाने की बजाय इन्होंने एक सौ दस लोगों की सेल मतलब वेटिंग लिस्ट है वो क्लियर करवा के इनको सीधे सीधे ज्वाइनिंग दे दी है। तो अब अनुमान ये लगाया जाता है कि जो अब मध्य प्रदेश की जो वैकेंसी है वो आप मतलब इंतजार करके बैठे होंगे, तो वो इस साल तो आप भूल जाओ, इस साल तो नहीं आनी है, क्योंकि अभी तक कोई भी जैसा आने का आने के चांसेस चल रहे थे, तो इन लोगों ने सब लोगों ने डिसाइड करके ये करा कि दो हज़ार सत्रह की वो वेटिंग लिस्ट है उसी को क्लियर करके अपन भर्ती करवा लेते हैं, क्योंकि भर्ती करवाने में अच्छा खासा एक पैसा खर्च होता है, एक लमसम अमाउंट में पैसा खर्च होता है। तो सरकार ने ये इनको ऐसा आइडिया दिया और इन्होंने एक सौ दस लोगों की वेटिंग लिस्ट जारी कर दी है। तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। तो आप जो भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, आप तैयारी की आस ना छोड़ें, ठीक है।
आज बिल्कुल मत छोड़िए, भर्ती आएगी, बट अब थोड़ी सी और डिले हो गई है। डिले हो गई है मतलब मान के चलिए अब जो 2022 में वो आप, आप मार्च अप्रैल के बाद मान के चलिए, मार्च अप्रैल के बाद तक आपका जो है नोटिफिकेशन आएगा। इस अभी तक तो आपको कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा। इस 110 बच्चों की वेटिंग लिस्ट क्लियर होने के बाद अब ये और क्लियर कर दिया है कि अभी हाल फिलहाल छः महीने के अंदर अंदर कोई मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जो सहायक ग्रेड तीन स्टेनो स्टेनो वाली जो भर्ती है वो बिल्कुल नहीं नहीं आने वाली है। तो आप आज नहीं आ रही है, दूसरी एग्जाम की तैयारी करिए या फिर इसी की तैयारी करिए, बट ये है कि करते रहिए क्योंकि अगले साल नहीं नहीं करते हो जाएगी, भली से पोस्ट अच्छी आए या कम आए बट हो जाएगी। तो ये मेरे को आपको शेयर करना था। और जो लोग चैनल पे नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी। तो चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।